गोदान उपन्यास का रचना काल 1932 से 1936 तक का है और इसे 10 जून 1936 को प्रकाशित किया गया था। तो प्रकाशन काल 1936।
गोदान उपन्यास के पात्रों के बारे में अगर हम कहें तो जो गौण पात्र हैं उनमें है भोला, हीरा, शोभा, सोना, रूपा, पंडित ओंकारनाथ, श्याम बिहारी तनखा तनखा, मिस्टर खन्ना, सरोज, मिर्ज़ा खुर्शीद, पंडित नोखेराम, झिंगुरी सिंह, गंडा सिंह, पटेश्वरी, नोहरी, मंगरू शाह, दुलरी सहुआ सहुआइन, चूहिया और जो इसके पुरुष पात्र हैं, जो मुख्य पात्र हम कहेंगे, मुख्य पात्र में पुरुष पात्र और स्त्री पात्र को हम अलग अलग देखेंगे। तो जो पुरुष पात्र हैं उनमें है होरी, जो कि उपन्यास का नायक है, बहुत ही सीधा साधा साधारण किसान है, परिश्रमी है, ईमानदार है। आर्थिक अभावों से आगे जाके वह कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है उसमें हम देखते हैं आर्थिक अभावों में से जूझता है, शोषण का शिकार होता है, लेकिन बहुत ही व्यवहार कुशल है और पैतृक संपत्ति की रक्षा करता है और कृषक वर्ग का प्रतिनिधि पात्र के रूप में हमारे सामने आता है। दूसरे हैं राय साहब अमरपाल सिंह, जो कि सेमरी गांव के निवासी हैं, अवध प्रांत के एक ज़मींदार। होरी इन्हीं के यहाँ ज़मींदारी करता है। और जो इसमें अन्य पात्र आए हैं जिनके अभी नाम मैंने ऊपर लिए थे, मेहतो, खन्ना, मिर्ज़ा खुर्शीद, ओंकारनाथ आदि, तो ये नगर में जो रहते हैं ये सभी राय साहब के मित्र हैं। और राय साहब राय अमरपाल सिंह ज़मींदार वर्ग के प्रतिनिधि पात्र भी हैं, कहे जा सकते हैं। राय साहब के पुत्र का नाम रुद्रपाल है और पुत्री का नाम मीनाक्षी है। राय साहब पाखंडी व्यक्तित्व के हैं, इनकी कथनी और करनी में अंतर है, चतुर हैं और जर्जर सामंती व्यवस्था के शिकार भी। राष्ट्रवादी बातों पर सरकार के भक्त हैं, किसानों के शोषक विचारों से प्रगतिशील लगते हैं और जमींदार वर्ग के प्रतिनिधि पात्र कहे जा सकते हैं।
अगला पात्र है प्रोफेसर मेहता।
मेहता यूनिवर्सिटी में दर्शन शास्त्र के प्राध्यापक हैं। इनकी भी इनकी जो कथनी और करनी है उनमें एक रूपता है। परिश्रमी हैं ये, नैतिकतावादी हैं और अच्छे चरित्र के हैं, दृढ़ चरित्र के हैं, विनोदी स्वभाव के हैं और प्रकृति प्रेमी हैं और नारी जाति के प्रति श्रद्धावान हैं। ये बुद्धिजीवी वर्ग के प्रतिनिधि पात्र हैं, मालती से प्रेम करते हैं।
और ये कुंवारे हैं, मालती को बहुत अधिक चाहते हैं। और गोबर जो चौथा हमारा पात्र है वह है होरी और धनिया का पुत्र, सोलह साल का है, झुनिया का पति है, विद्रोही चेतना का प्रतीक है, सोना रूपा उसकी बहनें हैं, जागरूक है, प्रगतिशील है, धनी बनने का आकांक्षी है, मेहनती भी है, ईमानदार है, लेकिन शोषण का शिकार है, माता पिता की सेवा करता है। और यहाँ पर इस उपन्यास में विद्रोही चेतना का प्रतीक पात्र है। अगला जो पुरुष पात्र है, मुख्य पात्र हम कह सकते हैं पुरुषों में जो पांचवा पात्र है, पंडित दाता दीन। होरी के गांव में रहने वाले एक बूढ़े पंडित हैं, माता दीन के पिता हैं, गांव के सम्मानित व्यक्ति हैं और किसानों को सूद पर पैसा देते हैं। कर्मकांड में विश्वास करते हैं, सम्मान और श्रद्धा के आकांक्षी हैं, लेकिन चालाक हैं, धूर्त हैं, किसानों के शोषक हैं, जमींदार और पुलिस के सहायक हैं, अहंकारी हैं पंडित दाता दीन। अब बात करते हैं गोदान उपन्यास के स्त्री पात्रों के बारे में। तो सबसे पहले नाम आता है धनिया का, जो होरी की पत्नी है, बहुत मेहनती है, पति के प्रति पूरी तरह से समर्पित है, निडर है, निर्भीक है, थोड़े से उग्र स्वभाव की है और लड़ाकू कहें सरल शब्दों में। और लेकिन उसमें हमने देखा कि बहुत ही प्यार भी है, मातृत्व भावना है, साथ ही साथ सेवा और त्याग की देवी के रूप में भी हम इसे देखते हैं, व्यवहार कुशल भी हम कह सकते हैं। इस उपन्यास के नायक की पत्नी है तो नायिका भी कही जा सकती है। गोबर उसके बेटे का नाम है, रूपा और सोना उसकी बेटियों के नाम है। कृषक स्त्री वर्ग की प्रतिनिधि पात्र कही जा सकती है। और अगली जो स्त्री पात्र है वह है मालती, जो इंग्लैंड से डॉक्टरी पढ़कर आई हुई नवयुवती है। सरोज इसकी बहन का नाम है सरोज, और प्रोफेसर मेहता के प्रति आकृष्ट है। सुंदर व्यक्तित्व की स्वामिनी है, पढ़ी लिखी तो है ही, बाहर से तितली अंदर से मधुमक्खी। गतिशील चरित्र की स्वामिनी, सेवा और त्याग से युक्त, चरित्र में दृढ़ता है, स्त्रियों की स्वतंत्रता की समर्थक है और बुद्धिजीवी महिला वर्ग की प्रतिनिधि है। अगला स्त्री पात्र अगर हम देखें तो वह है झुनिया, जो कि भोला की विधवा पुत्री है, जिसके साथ गोबर का प्रेम होता है और बाद में उसको वह पत्नी बना लेता है। तो भोला अहीर है, अहीर जाति की कन्या है ये।
तो वैधव्य की पीड़ा से त्रस्त है, कर्तव्यमयी पत्नी है, उन्मादिनी प्रेमिका है, वात्सल्यमयी माँ है और सेवाभावी और कर्तव्य परायण है। धनिया के प्रति सेवा भाव उसमें बहुत है। आगे हम बात करते हैं अगली जो स्त्री पात्र हैं, खन्ना साहब की पत्नी हैं, जिनका नाम है गोविंदी। ये आदर्श नारी पात्र के रूप में हैं, मालती से जलती हैं, मालती के प्रति ईर्ष्या रखती हैं, लेकिन पत्नी के रूप में वफादार पत्नी है, त्यागमयी है, सेवा भावना इनमें है और प्रेमचंद जी की नारी भावना को मूर्त करने वाली स्त्री पात्र है गोविंदी और मेहता की दृष्टि में आदर्श नारी। प्रेमचंद जी ने प्रारंभ में इनका नाम कामिनी खन्ना दिया है। पांचवी जो पात्र हैं वह स्त्री पात्र सीलिया, जाति की चमारिन है, पंडित माता दीन की प्रेमिका है। पंडित माता दीन कौन है? दाता दीन के बेटे। जाति प्रथा की शिकार है। माता दीन द्वारा अंत में पत्नी के रूप में उसे स्वीकार कर लिया जाता है जब उसके बेटे की मृत्यु हो जाती है, माता दीन के बेटे की। और बहुत ही रूपवान है ये लड़की सीलिया, गुणवती है, सेवा भावना से युक्त है, माता दीन को ही अपना सब कुछ मानती है। तो ये हुई स्त्री पात्रों की बात। और तो इस तरह हमने इस उपन्यास में जो गौण और प्रमुख पात्र हैं उनके बारे में बात की।
आपके अनुरोध पर आज मैं मुंशी प्रेमचंद जी के लिखे उपन्यास गोदान को सरल शब्दों में एक कहानी के रूप में बताने जा रही हूँ। गोदान में दो कहानियाँ साथ साथ चलती हैं। इसे हम यह कह सकते हैं कि ये दोहरे कथानक वाला उपन्यास है। इसमें ग्राम्य और नागर दोनों ही तरह की जीवन शैली को प्रस्तुत किया गया है। ये दोनों कथाएँ आपस में बहुत कम रिलेटेड है, यानी संबद्ध है। इसलिए पहले मैं गांव की कहानी बताऊंगी और उसके बाद जो नगर है, शहर है, उसकी कहानी। तो जो गांव की कहानी है, होरी की कहानी भी कह सकते हैं इसको हम। होरी एक किसान है, लखनऊ के नज़दीक बेलारी गांव है, वहाँ वह किसान है। उसके पास केवल पाँच बीघा ज़मीन थी और राय साहब अमरपाल की कृपा दृष्टि उस पर थी, जिसके कारण गांव में उसका काफ़ी मान सम्मान था और उसे सब महतो कहते थे।
उसका ज़मींदार के यहाँ भी अच्छा आना जाना था। उसकी पत्नी का नाम था धनिया और वह बहुत ही तीखे से स्वभाव की स्त्री कही जा सकती है कि उसका स्वभाव नरम नहीं था, तीखे स्वभाव की स्त्री थी। किंतु साथ ही साथ वह तीखे स्वभाव की तो थी, लेकिन साथ में वह बहुत ही सहनशील और भावनामयी स्त्री थी। उसके पुत्र का नाम था गोबर, जो बहुत ही उग्र स्वभाव का विद्रोही युवक है। होरी की दो बेटियाँ भी हैं, एक का नाम है सोना, दूसरी का नाम है रूपा। सोना की उम्र है बारह साल, रूपा की उम्र है आठ साल। एक दिन जब वह राय साहब से मिलने जा रहा था, तब उसकी भेंट भोला अहीर से हुई, जो गाय चराता था। गायों को देखकर होरी के मन में विचार आया कि वह भी गाय खरीदे और गाय खरीदने की उसकी बहुत समय से मन में एक इच्छा थी, अभिलाषा थी, बहुत समय से थी। और बातों बातों में उसने जान लिया कि भोला पत्नी के मरने के बाद जो अहीर भोला जिसे यहाँ पे कहा गया, वह दूसरी शादी करना चाहता है। तो होरी ने उसकी सगाई करने का आश्वासन दिया और साथ ही गाय खरीदने की इच्छा भी प्रकट की। भोला उसे गाय देने को तैयार हो गया, लेकिन जब उसे यह पता चला कि भोला भूसा खरीद ना पाने के कारण गाय बेच रहा है, तब उसका विचार बदल गया। उसने भोला से कहा कि तू भूसा ले जा और फिर राय साहब से मिलने चला गया। होरी जब राय साहब के घर से वापस लौटा तो कुछ ही क्षणों में भोला भी भूसा लेने आ पहुँचा। उसे तीन खांचे भूसा देकर होरी ने उसको विदा किया और फिर साथ विदा किया, गोबर के साथ पहुँचाने भी गया। गोबर उसके बेटे का नाम है, किसके? होरी के। लौटते समय आधे रास्ते तक झुनिया उसे छोड़ने आई। उनका आपस में प्रेम हो गया। इधर गाय की प्रतीक्षा में होरी, धनिया, सोना और रूपा सभी बहुत खुश थे। होरी ने अपने भाइयों के साझे के बाँस बेचकर कुछ रुपए बचाने का प्रयास भी किया, लेकिन सफल नहीं हुआ। होरी के घर गाय आ गई और होरी का परिवार तो बहुत ही खुश हो गया। विशेषकर होरी, क्योंकि अब उसकी चिर संचित अभिलाषा पूरी हो गई थी। गाय बहुत ही सुंदर थी, अच्छी थी और यह समाचार कि उसने गाय खरीदी है सारे गाँव में आग की तरह फैल गया। गाय क्या आई, वह तो होरी के बुरे दिनों को साथ जैसे लाई हो। उसके भाइयों में मनमुटाव था ही, लेकिन आ, गाय को देख के और भी बढ़ गया और होरी से तो अब और भी ज़्यादा हो गया। और उन्होंने क्या किया, एक दिन मौका मिलते ही हीरा ने गाय को जहर दे दिया और रात में ही गाय मर गई। होरी ने उसे देख लिया था, किसे, हीरा को गाय को जहर देते। जब होरी ने धनिया पर अपने संदेह की बात की तो धनिया सीधा हीरा के घर पहुंच गई, उसकी पत्नी है धनिया, और हीरा पर हत्या का आरोप लगाया। पुलिस ने हीरा के घर की तलाशी लेनी चाहिए, लेकिन होरी ने अपने भाई की रक्षा के लिए अपने गोबर की भी झूठी कसम खाई कि उसे यह पता नहीं कि गाय को किसने जहर दिया। तो यहाँ पर होरी के स्वभाव का पता चलता है कि किस तरह से उसे अपने भाइयों से प्यार था और अपने भाई को उसने इस तरह से बचाया, यह जानते हुए भी कि उसके भाई ने उसकी गाय को जहर दिया है, तो अपने भाई को बचाने की उसने कोशिश की और यह उसके भाईचारे का संकेत है। और धानों की रुपाई भी उसने की थी। हीरा घर से भाग गया था। उसकी पत्नी पुनिया असहाय हो चली थी। अब होरी को पुनिया की भी चिंता होने लगी। सावन में होरी ने अपने धान की रोपाई नहीं की, लेकिन पुनिया के धानों की रोपाई समय पर कर दी। तो यह उसका अपने भाई के लिए प्रेम था। परिणाम स्वरूप होरी की फसल बहुत कम हुई और पुनिया के घर अनाज रखने की जगह ना थी, इतना अनाज हो गया। धनिया के स्वभाव में भी अब पुनिया के प्रति सदाशयता जाग उठी कि वह बेचारी अकेली है, उसका पति उससे छोड़ के भाग गया है और पुराने बैर को वह भूल गई थी। और वहाँ क्या हुआ कि झुनिया और गोबर के बीच में प्रेम बढ़ता चला गया। उस प्रेम का परिणाम यह हुआ कि झुनिया गर्भवती हो गई। गोबर उसे अपने घर में आने को कहकर खुद भाग गया। होरी उस समय खेत पर था, धनिया घर में अकेली थी। झुनिया जब घर पर पहुंची तो धनिया ने उसे खूब भला बुरा कहा। झुनिया रोने लगी। रोते रोते उसने सारी बातें बता दी। धनिया इस स्थिति में उसे घर से बाहर करने का साहस नहीं कर पाई। वह होरी को इसकी सूचना देने खेत पर पहुंची। पहले तो होरी भी घटना सुनकर बहुत गुस्सा हुआ, लेकिन बाद में धनिया के समझाने पर उसे घर में ही रखने पर हो गया कि भी हाँ राजी हो गया। धनिया का हृदय अब दया से भर गया था। झुनिया ने होरी से शरण मांगी और उसके पांव पर गिर पड़ी। होरी ने उसे आश्वासन दिया कि वह उसे अपने घर में रख लेगी। गोबर छिपे छिपे यह सब होते देख चुका था और जब संतुष्ट हो गया तो कमाई करने के उद्देश्य से शहर चला गया। झुनिया चूंकि जाति बाहर की थी, इसलिए उसे शरण देने और बहू बनाने के प्रश्न पर गांव वालों ने होरी का बहिष्कार कर दिया, समाज से निकाल दिया, उसका हुक्का पानी बंद कर दिया। एक दिन झुनिया को लेकर दाता दीन और धनिया में वाद विवाद हो गया और फिर दाता दीन ने गांव के कुछ प्रमुखों को इस पक्ष में कर लिया कि होरी पर सौ रुपये की सौ रुपये का दंड और तीस मन अनाज का दंड लगाया जाए। सौ रुपये का दान और तीस मन अनाज का दंड उसे भरना होगा। यही हुआ। असहाय होरी घर का सारा अनाज झिंगुरी सिंह की चौपाल में भरता रहा और अपने घर रहन रखकर अपना घर रहन रखकर रुपयों की व्यवस्था करने लगा। धनिया इस पर बहुत झुंझलाई, लेकिन सब बेकार। अब होरी के घर खाने तक को अनाज न था, इससे वह चिंतित रहने लगा। उधर गोबर की भी कोई सूचना नहीं मिल रही थी। भोला भी इससे गुस्सा हो गया, क्योंकि झुनिया को घर में रख कर उसने भोला का भी अपमान कर दिया था। अतः वह गाय का मूल्य लेने घर आ धमका। होरी रुपए कहाँ से देता? फलता भोला उसके दोनों बैल खोलकर ले गया। अब होरी के तो जैसे दोनों हाथ ही कट गए। बैल के बिना वो खेत कैसे जोतेगा? बैलों के बिना उसकी खेतों की जुताई नहीं हो सकी और दूसरों के खेत पर वह काम करने लगा। धनिया, सोना और रूपा ये तीनों भी दूसरों के खेतों में काम करने लगे। एक दिन दाता दीन ने साझे में खेती करने का प्रस्ताव रखा। होरी ने इसे मान लिया। वह अपने ही खेतों में मजदूर की हैसियत से काम करने लगा। होरी सोचता था कि ईख बेचकर वह बैल ले लेगा, किंतु साहूकार महाजन उन्होंने तो ईख के सारे रुपए ले लिए। इधर गोबर गोबर को लखनऊ नगर में रहते लगभग साल हो गया था। अब वह गांव का सीधा साधा नवयुवक नहीं है, बल्कि नगर सभ्यता से अच्छी तरह परिचित हो गया है। पहले उसने मिर्जा खुर्शीद के पास पंद्रह रुपये मासिक पर माली की नौकरी की और बाद में कुछ अच्छे रुपए जमा करके खोमचा लगाना शुरू कर दिया। अब उसने एक दुकान खोल ली जिससे उसको ढाई तीन रुपये रोज की आमदनी होती थी। इन ग्यारह महीनों में उसने जो बचत की उसकी दो सौ रुपये की लगभग कमाई उसके पास जमा थी। वह अपने साथ लेकर झुनिया को लाने चल पड़ा। एक दिन होरी खेत में ईख काट रहा था कि दाता दीन ने उसकी पत्नी धनिया को फटकारा। इसका प्रभाव यह हुआ कि काम करते करते अचानक होरी बेहोश हो गया। धनिया अपनी पत्नी की यह दशा देखकर व्याकुल हो उठी और उसकी सेवा में लग गई। इसी समय गोबर भी आ गया वहां पर। सब लोग बहुत प्रसन्न हुए। उसने अपने साथ लाया हुआ सब सामान एक दूसरे को बांटा, फिर गांव में घूमकर सब पर अपना भाई शहरी हो गया है वो, अब उस तरह का प्रभाव जमाया।
वह भोला के गांव भी गया और उसे बातों में फुसलाकर अपने बैल ले आया। गोबर से गांव के सब मुखिया चिढ़े हुए थे। दाता दीन से उसने साफ कह दिया था कि होरी अब किसी का काम नहीं करेगा। दाता दीन ने अपने रुपए मांगे तो गोबर ने सरकारी ब्याज के हिसाब से रुपए देने चाहे, किंतु होरी को लगा कि वह यह अधर्म है। दोनों बाप बेटों में बाप बेटे में आपस में बहस हुई, उनके मन उनमें मनमुटाव हो गया और गोबर झुनिया और अपने छोटे बेटे को लेकर लखनऊ चला गया। गोबर के चले जाने के बाद घोरी होरी का घर सूना हो गया। उधर गांव में दाता दीन के पुत्र माता दीन ने सीलिया चमारिन को रखैल के रूप में रखा था। एक दिन माता दीन, सीलिया, दाता दीन और होरी आदि खेत में अनाज ओसा कर ओसा रहे थे। तभी सीलिया के माँ बाप और दोनों भाई अपनी बिरादरी के साथ वहां पहुंच गए। उन्होंने माता दीन का जनेऊ तोड़ डाला और उसके मुंह में हड्डी डाल दी। सीलिया को वे लोग ले जाना चाहते थे, किंतु बहुत मार खाने पर भी वे उनके साथ नहीं गई। इससे माता दीन के धर्म भ्रष्ट होने की बात सारे गांव में फैल गई। दाता दीन ने माता दीन को समझाया कि वह सीलिया का साथ छोड़ दे, बाकी वह सब ठीक कर लेगा। माता दीन ने सीलिया को बुरा भला कहा तो विवश होकर सीलिया अब होरी की शरण में आ गई और उसी के यहाँ रहने लगी। होरी को अपनी लड़की सोना के ब्याह की चिंता होने लगी, क्योंकि गांव के मनचले लड़के अब उसका पीछा करते थे। होरी के सोनारी गांव के एक धनी किसान गोरी महतो के लड़के मथुरा से सोना का विवाह करना निश्चित किया। सोना और सीलिया के प्रयास से दहेज की भी समस्या नहीं रही। इस प्रकार बिना किसी कठिनाई के सोना का विवाह हो गया। भोला ने अपना दूसरा विवाह कर लिया था, किंतु इससे उसके घर में झगड़ा इतना बड़ा कि बेटों ने उसे पीट कर घर से निकाल दिया। भोला और उसकी पत्नी नोहरी ने नोखे राम के यहाँ शरण ली। नोखे राम ने नोहरी पर अपना अधिकार कर लिया। भोला इतना दुर्बल हृदय था कि ना वहां रह सकता था ना कहीं जा सकता था। फलतः वह वहां एक नौकर के हैसियत से रहने लगा। इधर पटेश्वरी की चाल में आकर मगरू शाह ने होरी पर डिग्री कर दी और उसका ईख नीलाम हो गया। गोबर जब लखनऊ पहुंचा तो उसने देखा कि जहां पर वह खोमचा लगाता था वहां पर किसी और ने आकर वहां अधिकार अपना अधिकार जमा लिया। विवश होकर उसने खन्ना की चीनी मिल में नौकरी कर ली। जुनिया से भी वह विरक्त सा रहने लगा। दोनों में मनमुटाव बढ़ने लगा और एक दिन तो गोबर ने उसे पीट भी दिया। गोबर शराब पीने लगा था, बच्चे की देखभाल भी ठीक से नहीं करता था और बच्चे की देखभाल नहीं हो पाती थी, इसलिए एक दिन बच्चा भी मर गया। उधर खन्ना की मिल में मजदूरों ने वेतन के आ, वेतन के मसले पर, उसके प्रश्न पर उस हड़ताल कर दी और दंगा वंगा हुआ फैक्ट्री में, और उस दंगे में गोबर बुरी तरह मार खा बैठा और अस्पताल पहुंच गया। इस शोचनीय दशा को देखकर, उसकी ऐसी हालत देखकर अस्पताल में झुनिया को बहुत दुख हुआ।
गोबर बेहोश था। उस समय झुनिया ने अपने प्राणों से भी बढ़कर उसकी सेवा की। इधर इसे उसे एक बच्चा भी हो गया। चुईया नाम की एक पड़ोसन ने उस बच्चे की बड़ी देख रेख की। तभी एक दिन जब गोबर काम की तलाश में था, तब उसे मालती मिल गई। उसने गोबर को अपने घर में माली के रूप में रख लिया। झुनिया भी वहीं रहने लगी। उन्हीं दिनों गोबर के बच्चे को चेचक निकल आई, लेकिन मालती के प्रयासों से बच्चा जल्दी ठीक हो गया। सीलिया ने एक बच्चे को जन्म दिया और माता दीन उसके निष्कपट प्रेम से प्रभावित हुआ और इस तरह से एक दिन होरी को उसके लिए दो रुपए दे आया। सीलिया रुपए और माता दीन का प्यार पाकर इतनी खुश हुई कि उसी रात सोना से मिलने नदी पार उसके गांव पहुंच गई। मथुरा उसे देखकर उसका हाथ पकड़ने लगा, तभी सीलिया ने अपने हाथ छुड़ा लिया। उसी समय अंदर से सोना की आवाज आई। मथुरा के साथ जब सीलिया अंदर पहुंची तो इतनी रात गए उसका आना सोना को अच्छा नहीं लगा और सीलिया भी वहां पर आकर पछता रही थी। सोना ने उसके बहुत अपमान किया और फिर वहां कभी ना आने के लिए कहा। सीलिया अपमानित अपना मुंह लेकर चली गई, वहां से दुखी मन से लौट आई। सीलिया ने होरी के घर में अपना एक अलग फूल का झोंपड़ा बना लिया था। उसका बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगा। माता दिन कभी कभी एकांत पाकर उसे प्यार कर जाता। अब उसकी आत्मा सीलिया के प्रति उसके कर्तव्य की याद दिला रही थी। अचानक सीलिया का बच्चा निमोनिया के कारण चल बसा। माता दिन ने जब यह सुना तो वह अपने आप में ना रह सका। उसके बिना उसने बिना किसी की परवाह किए बच्चे के शव को अपने हाथ में उठाया और अकेले में नदी के तट की ओर चला। जब बालक को नदी की धारा में बहाकर वह लौटा, तब उसके जो अभी तक उसके उसकी आत्मा पर उसके उसके अंदर एक वो था कि मैं ब्राह्मण हूँ और सीलिया को मैं सबके सामने नहीं स्वीकार कर सकता, तो वो जो एक उसके अंदर था अहंकार कह लो या अभिमान कह लो या जो भी एक भावना थी, वो अब ख़त्म हो गई। अब वह सीलिया को पूरी तरह सब पूरी तरह से अपनाना चाहता था और उसे पूरी तरह से स्वीकार कर लेता है। होरी अपने जीवन के दिन किसी तरह पूरे कर रहा था। जीवन में उसने बहुत से संघर्ष किए और कई तरह के कष्ट सहे, संकट सहे, बदनामी भी हुई उसकी, जाति बिरादरी से बाहर भी किया गया, भूखा भी रहा और ये सब उसने, उसके पास तो कुछ भी की ज़मीन थी, लेकिन उसने अपनी ज़मीन को नहीं बेचा, उसने उस ज़मीन को बचाए रखा ये सब सहते हुए, क्योंकि वह अपने दादा परदादा की ज़मीन को बेचना नहीं चाहता था और अब यहाँ उसकी इतनी बुरी स्थिति हो गई थी कि तीन साल से उसने लगान नहीं दिया था। नोखे राम ने उस पर बेदखली का दावा कर दिया। उससे तो कहीं से रुपए मिलने की आशा ही नहीं थी, कौन उसे उधार देता। इस समय पंडित दाता दीन आते हैं और उसे एक उपाय सुझाते हैं। होरी की छोटी लड़की की शादी नहीं हुई थी अभी तक, इसका नाम रूपा है। और पंडित दाता दीन कहते हैं कि इसका विवाह बूढ़े राम सेवक महतो से कर दो। होरी को ये बात सुन के बहुत दुख होता है, उसे लगता है जैसे कि उसका किसी ने अपमान कर दिया हो। वह तो बहुत आदर्शवादी था, उसका आदर्शवाद एक ही झोंके में तिनके के समान बह गया और उसका सिर ग्लानि और अपमान से झुक जाता है। लेकिन क्या करे, पैसे की कमी थी। पैसा पैसे की कमी, विवशता कहो, मनुष्य से क्या क्या नहीं करवा लेती। अब उसके साथ उसकी स्थिति ऐसी थी, अब उसने रूपा का विवाह राम सेवक से करने के लिए हाँ कर दी। धनिया ने भी दुखी मन से दाता दीन के प्रस्ताव को मान लिया। विवाह का एक दिन तय कर दिया जाता है और शादी होती है। गोबर जो कि रूपा का भाई है वो भी शादी में आता है। पंडित दाता दीन विवाह के लिए दो सौ रुपये देते हैं और होरी अपनी ज़मीन को बेदखली से बचा भी लेता है।
तो यहाँ हम इस उपन्यास के कथानक के पहले भाग को समाप्त करते हैं। इसे मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही थी। उपन्यास के दूसरे और अंतिम भाग, यानी जो उपन्यास का कथानक मैं आप बता, आपको बता रही हूँ, उसका अंतिम भाग का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में भी मिल जाएगा। धन्यवाद।